हेलो दोस्तों, welcome to hypersonic Indian. आपने भी शायद ये एक्सपीरियंस किया होगा और एटलीस्ट किसी को ऐसा करते हुए देखा होगा। जब भी हम एक dark room से बाहर निकलते हैं एंड सूरज की ओर देखते हैं तो हम एकदम से स्नीज कर देते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो welcome to the club, आप भी एक sun स्नीजर हैं। एंड ये फिनोमेना नया नहीं है। करीब दो हज़ार साल पहले Aristotle ने भी अपनी book the book of problems में इसके बारे में बताया है कि जब भी वो धूप में निकलते थे तो उनके साथ भी ऐसा ही होता था। दुनिया में twenty to thirty five percent लोगों ने ऐसा ही फील किया है। और सिर्फ सनलाइट से ही नहीं, इवन किसी आर्टिफिशियल लाइट जैसे बल्ब या ट्यूबलाइट से भी ऐसा होता है। तो ऐसा क्यों होता है एंड फिर ऐसा सभी के साथ क्यों नहीं होता और क्या इसका कोई साइड इफेक्ट है? तो इस वीडियो में आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। So let's fire it up. Sun sneezing को आछू यानी autosomal dominant compelling heliophthalmic outburst भी कहा जाता है। आसान भाषा में photic sneeze effect. Sun sneezing को समझने से पहले ये देखते हैं कि एक्चुअल में स्नीजिंग होती क्या है। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है बट बहुत स्पीड से होता है। ये स्टार्ट होता है जब हम नोज में इरिटेशन फील करते हैं तो हमारी ट्राइजेमिनल नर्व जो हमारे फेस में होती है वो एक्साइट हो जाती है एंड स्नीजिंग सेंटर को सिग्नल भेजती है, जो ब्रेन का एक स्पेशल पार्ट है जो हमारे रिफ्लेक्सेस को कंट्रोल करता है। तब स्नीजिंग सेंटर से बॉडी को कुछ इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं, जैसे नोज को सिग्नल मिलता है फ्लूइड रिलीज करने के लिए सो that irritation साफ हो जाए and abdomen and chest muscles एकदम से एक्सपैंड होके कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं। इससे बहुत ही हाई स्पीड से एयर हमारे नोज एंड माउथ से बाहर निकल जाती है। स्नीजिंग एक रिफ्लेक्स है, मींस ये ऑटोमेटिकली होता है। सिमिलरली जैसे डॉक्टर्स जब आपकी नी कैप को टैप करते हैं तो हमारी लेग किक करती है, ये एकदम हमारे कंट्रोल से बाहर होता है। हमारी बॉडी में और भी बहुत सारे रिफ्लेक्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब आप एक बहुत ही ब्राइट लाइट में बाहर आते हो तो हमारी आईज की प्यूपिल्स श्रिंक हो जाती हैं। ऐसा करने से हमारा रेटिना डैमेज नहीं होता। अब स्नीजिंग एंड प्यूपिल्स का श्रिंक होना ये दोनों आपस में रिलेटेड हैं, क्योंकि Aristotle ने कहा था कि धूप की वजह से मेरे नाक में हीट बढ़ जाती है और इससे ऐसा होता है। लेकिन नाइनटीन फिफ्टीज़ में एक साइंटिस्ट ने प्रूव किया कि अगर आप धूप में आने पर आईज को क्लोज कर लेते हो तब आपको छींक नहीं आती। इसका मतलब ये है कि दोनों रिफ्लेक्सेस में कुछ ना कुछ रिलेशन है। मोस्टली लोगों में स्नीजिंग एंड प्यूपिल का श्रिंक होना डिफरेंट रूट्स फॉलो करते हैं ब्रेन को सिग्नल देने के लिए। बट ऐसा लगता है कि sun स्नीजर्स में वो सिग्नल मिक्स हो जाते हैं। इसका पॉसिबल रीजन ये है कि हमारे ब्रेन में वायर्स यानी नर्व्स क्रॉस कनेक्शन हो जाता है और ज़रूरी नहीं कि ऐसा लाइट की वजह से हो, इवन टॉर्च, यहाँ तक कि कोल्ड एयर में ब्रीदिंग से या मिंट खाने से भी ऐसा हो सकता है। तो क्या ऐसा जेनेटिक रीजन से होता है या इसका कुछ और भी रीजन है? ये एक ऑटोसोमल डोमिनेंट जीन के वजह से होता है। अगर सिंपल बात करें तो हमारी बॉडी में एक्स एंड वाई क्रोमोसोम होते हैं। हमारी बॉडी में जो भी पर्सनैलिटी ट्रेट्स आते हैं वो जीन के वजह से आते हैं और ये जीन पेयर्स में होते हैं। तो एक जीन मदर से आता है और एक जीन फादर से। बट ऑटोसोमल डोमिनेंट जीन के सिर्फ एक सिंगल जीन से भी हमारे अंदर वो ट्रेट्स आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ब्राउन हेयर्स के लिए एक जीन मेल से आएगा एंड एक जीन फीमेल से, बट ब्राउन आइज के लिए सिर्फ एक ही जीन चाहिए, नो मैटर चाहे वो मेल से आए या फीमेल से।
तो sun स्नीजिंग भी ऐसे ही जीन से होती है। साइंटिस्ट अभी भी इसको लेके श्योर नहीं है। एक एजुकेटेड गेस के अकॉर्डिंग जीन की वजह से हमारे फेस में present trigeminal nerve over sensitive हो जाती है एंड प्यूपिल श्रिंक होने के सिग्नल को ट्रांसमिट करती है स्नीजिंग के लिए एंड हमारा ब्रेन मिस इंटरप्रेट कर लेता है। बट क्योंकि इसका कोई पॉजिटिव एंड नेगेटिव इफेक्ट नहीं है, so don't worry, happy sneezing. इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, पता तो चले कि कितने sun स्नीजर्स हैं आपके आसपास। एंड कमेंट में बताइए कि क्या आप भी एक sun स्नीजर हैं। अगर आप लेटेस्ट साइंस वीडियोस मिस नहीं करना चाहते तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो नीचे दिया गया रेड बटन को दबा के। सो जय हिंद, वंदे मातरम।